क्लास एर्थ फर्स्ट लेसन जड़ा अब्दुल हमीद है उसने असी जड़ी बुक एक्सराइज ओवर पड़ डिसकस करने लगे हैं पहला क्वास्टन है हूँ अब्दुल हमीद कौन सी अब्दुल हमीद वोज अब्डेव इंडियन सोल्जर अब्दुल हमीद एक पारत दा बहुत ही बहादर सिपाही सी वोज अब्दुल हमीद देखो क्वास्टन दे विच पन रहे हैं अब्दुल हमीद वोज जड़ा अगे लगया उन्हों पिछे लगा देना है अब्दुल हमीद was a brave Indian soldier ए तुसे याद रखना अद्धा question अद्धा answer जीड़ा question दे विच है ते अद्धा answer तुसे learn कर रहा है Second question है Which sector was he fighting in ओ केड़े sector दे विच लड़ रहा सी यह अब यह answer उसे तरीके देनाल बनुगा He was fighting in ए चार शबद question दे विच विच वह ने He was fighting in खेमकरण sector देखो sector भी शबद जीड़ा question दे विच हैगा इस करके खेमकरण कला शबद जीड़ा तुसे त्यान दे विच रखना है बाक्की दा जीड़ा answer है वो question दे विच वह ही बन रहे है He was fighting in खेमकरण sector अगला तीसरा question देखो Where is the village named Chima situated? जिड़ा Chima नाम दा पेंड़सी गा उग कित्थे जी? देखो एदा भी answer जिड़ा एग question दे विचो ही बन रहा है The village named Chima is situated in खेमकरन sector ठीका जी मिन लगदा है question तो नहीं असान लग रहे होगा चोथा question है What sort of tanks did Pakistan have? पाकिस्तान दे कोड कित्दा दे tanks सीगे? इस इस इसमाल करते हैं इदे विच्चे have दी जगा दे हैड लग जो डिट खतम हो जुगा कि मैं पाकिस्तान हैड dangerous and powerful tanks पाकिस्तान हैड dangerous and powerful tanks पाकिस्तान दे बोल देंजरस थे बहुत ही खतरनाख थे बड़े शक्ती चाली टेंक सीगे पंजबा question What made the Indian soldier happy? पार्ती सिपाहिया नू किस गल ने खुश कीता? The Indian soldiers were happy when a Pakistani tank caught fire पार्ती सिपाही जदों ओदों खुश होए जदों एक पाकिस्तानी टेंक नू अग लग गई Question number 6 How did Hamid destroy enemy tanks? Hamid ने दुश्मना दे टेंका नू किमें तबा किता? इदा भी answer question दे भी चोई देखो निकल रहा Hamid destroyed the second form लगा दनी है destroyed did खतम हो जुगा Hamid destroyed the enemy tanks with his special gun Hamid ने दुश्मना दे टेंका नू अपनी एक special खास गन दे नाल तबा किता? सत्मा question देखो How did Hamid fight the enemy and what happened to him? Hamid दुश्मना दे नाल कितना लड़िया ते उनू की होया? answer है इदा भी answer question दे विच चोई निकल रहा है देखो Hamid fight the fort बन गया Hamid fought did खतम हो गया? क्योंकि second form लगी जन दी है answer दे विच चे Hamid fought the enemy bravely ठीक है जी? bravely शब्द अपना add करे है पेले जड़ा question से उदे लई ठीक है? उस तो वाद and तो वाद आला जड़ा question है what happened to him? and he died for his country Hamid दुश्मना देना बहादरी देना लड़िया ते उहो अपने देश दे लई अपनी जिंदगी दे देती अठमा question अपना देख दिया how was Hamid honored for his bravery? Hamid नु उदी बहादरी दे लई के में समानित किता गया Hamid एदा भी answer question दे वे चोई निकल रहे है Hamid was honored with परमवीर चकर for his bravery with परमवीर चकर तुसे लगाना बाकी दा answer है जड़ा question दे विच्ची है Hamid was honored with परमवीर चकर for his bravery Hamid नू परमवीर चकर दे नाल सनमानित किता गया उदी बहादरी दे लई नोवा question देखो how do you feel about Abdul Hamid after reading the story of his bravery तूसी complètement परमवीर चकर दे हो एनू परि दे परि कहानी पढ़न तो बाद उदी बहादरी दे कहानी पढ़न तो बाद तूसी Abdul Hamid जी बारी की महसूस करदे हो की feel करदे हो की सोचदे हो we feel proud ठीक है वी फिल प्राउड अबाउड दी जिगा न तो ते ओफ लगा लिया वी फिल प्राउड ओफ अब्दुल हमीद देखों कि प्राउड ओफ ही आंदा हुंद है ठीक है वी फिल प्राउड ओफ अब्दुल हमीद आफ्टर रेडिंग दा स्टोरी आफ इस ब्रेवरी देखो अब आफ्टर तो बाद आला सारा क्वास्चन देवे चक्की हुई लाइन है वी फिल प्राउड ओफ अब्दुल हमीद आफ्टर रीडिंग दा स्टोरी ओफ इस ब्रेवरी सानू बड़ा मान महसूस हुन दा अब्दुल हमीद देवारे अब्दुल हमीद जी दे लई ओधी कहाँ आणी नूँ ओधी बहादरी दे कहाँ नी नूँ पढ़न तो बाद ठीक है जी ये आंसर जड़े नहें बन देने नमबर दो दे उत्ते जड़ी एक्ससाइज है दिखो एक्ससाइज केंदे के फाइंड फ्रॉम दे लेसन पांज लिखिया हुई याने ये लेसन दे वेच किते किते ने तुसी ए लाइन्स नू त्या अंदे वेच रख दे हुए लेसन नू तुसी एक बरी दबारां तो स्टड़ी करो देखो दबारां दो उस्तों बाद अपां तीसरी मेन एक्ससाइज दे आजिये टिक दा क्रेक्ट ओप्शन तो कम्प्लीट दा संटेंस ये तिन ओप्शन आ तो डिकोलिक देतीया हुई याने हरे एक क्वास्चन तो बाद उनना दे विच्छो तुसी सही अंसर देखने ने सही अंसर आप हम ऐसे टेक भी करे हुई ने चलो पसंद जा अभी देने या ते हमीद कुड़ हिट दे टैंक्स विद हीज गन इफी वन्टी टू बट ही वेटीट बिकोज हमीद चंदा ता अपनी गन दे नाल उट टैंकान दे उत्ते गोली चला सकता सी पर उसने इंतजार की था बिकोज क्यों ही डिड नोट वान टू वेस्ट हीज शोट क्योंकि उहों अपने किसे भी गोली नू किसे भी शोट नू उहों वेस्ट नहीं सी जान देंदा उह खराब नहीं सी जान देना चांदा सेकेंड क्वेस्टन है हमीद वास दियर बिगेस्ट एनमी बिकोज हमीद उनना दा सब तू बड़ा दुश्मन सी क्यों क्योंकि उनना दे टैंका नू तबाह कर रहा जी इस करके उनना दा सब तू बड़ा दुश्मन सी थर्ड क्वेस्टन है हमीद कुड़ शोट अबर्ड एट नाइट गाइड़ बाई इट्स साउंड बिकोज हमीद रात दे समय पंची दी आवाज सुनके वी उदा शिकार कर सकदा सिगा क्यों क्योंकि he was a crack shot क्योंकि हो बड़ा वदिया निशान ची सी चोथा क्वेस्टन दो हमीद वाज वांटिड बैडली he wanted his soldier to fight on पावे हमीद जड़ा सी ओ पूरी तरह जखमी हो चुक्या सी पर फेर भी he wanted his soldier to fight on पर फेर भी ओह अपने सिपाहिया देले ए इच्छा रखदा सी का कि ओह लड़ दे रहे हैं आखरी सांदा का लड़ दे रहे हैं चोथी main exercise एरे विच की है choose the words from the box पहला देखो आपा question पढ़ देया अब्दुल हमीद was awarded पहला question इथे प्या देखो सेंट्राला परमवीर चकर for his bravery अब्दुल हमीद was awarded परमवीर चकर for his bravery second question one shell of the enemy hit अब्दुल हमीद while he was destroying the enemy tank third देखो the Pakistani army had got patent tanks बिल्कुल पहला पहला जिड़ा answer जिनी चीज़ता होया ठीक है चोथा question है अब्दुल हमीद died fighting for his country number 4 लिख्या होया for his country in the game current sector number 5 देखो the war between India and Pakistan was fought in 1965 ठीक है जी AC की important book exercise जड़ी की पेले lesson दिया है तुसी notebook देखो अपने सबंदित अध्यापक सहवान देनाल कोई question होवे तो तुसी discuss भी कर सकते हूँ तो ठीक है अपनी चैनल लो subscribe कर लिए